मरम्मत चल रही है ज़िंदगी की ghalib, मरम्मत चल रही है ज़िंदगी की ghalib, जल्द ही उठेंगे तूफान लेकर। Welcome back to Streamers. आज हम delhi के Chandnichowk में बसे एक और इतिहास के पन्ने को पलटने जा रहे हैं। जहां एक बार ghalib की shayari की धड़कनें थीं, वहीं आज है GhalibkiHaveli, एक गहरे इतिहास का अनमोल संग्रहालय। GhalibkiHaveli केवल एक संग्रहालय नहीं है, बल्कि उनकी कहानी को जीवंत कथा है। Chandnichowk की हलचल भरी सड़कों के बीच छिपे इस स्थान को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई द्वारा एक विरासत स्थल घोषित किया गया है, जिसमें ईंटों और स्तंभों की विशेषता है। यहाँ पर आते ही आपको महसूस होगा जैसे Mirza Ghalib जी स्वयं आपका स्वागत कर रहे हों और उनकी shayari के सुरीले अनुसरण में कहीं खो जाएंगे आप। इस haveli का हर इंच कुछ कहता है, जैसे ghalib जी की खुदाई के अनमोल खजाने की खोज हो रही हो। यहाँ की हर दीवार, हर वस्तु उस वक्त की याद दिलाती है जब शायर ghalib जी अपनी भावनाओं के उफान में थे। ये 300 वर्ष पुरानी मुगल शैली में बनी हुई haveli है, जो आज भी अपने शानदार रूप में delhi को सजाती है। Mirza Ghalib भारत के बहुत मशहूर शायर थे। उनका असली नाम, या मैं बोलूँ पूरा नाम, मिर्ज़ा असदुल्ला बेग खां था। यह उर्दू और फ़ारसी भाषा में लिखते थे और बहुत बड़े महान शायर भी हैं। ghalib 11 साल की उम्र में ही delhi आ गए थे। उन्होंने 13 साल की उम्र में उमराव बेगम से शादी की। delhi वही जगह है जहां उन्होंने ghalib के नाम से shayari लिखनी शुरू की। ghalib का नाम सुनते ही कोई भी उनकी shayari के जादू में खो जाता है और इस haveli में उनके शब्दों की माहौल और महक हर कोने से महसूस होती है। ghalib जी ने आखिरी साल इसी घर में बिताए थे। यहाँ आपको उनकी रचनाएं और उनसे जुड़ी कई अनमोल वस्तुएं देखने मिलेंगी। दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने ये घर कभी खरीदा ही नहीं था, बल्कि एक हकीम ने उन्हें उपहार के तौर में इसे भेंट किया था। वह हकीम आ, मिर्ज़ा जी के बहुत बड़े फ़ैन थे। 15 फरवरी अठारह सौ उनहत्तर को कोमा में जाने के बाद आ, Mirza Ghalib जी का देहांत हो गया था। उनके देहांत के बाद समय के साथ ये छोटी सी haveli एक खाना पकाने के हीटर के कारखाने में तब्दील हो गई थी, लेकिन delhi सरकार ने इसका जीर्णोद्धार करके इस haveli को एकदम मुगल काल वाला रूप दोबारा दे दिया। haveli में दाहिने ओर आप कुछ तस्वीरें और कवि की एक पत्थर की मूर्ति देख सकते हैं। कवि की जीवन शैली को चित्रित करने के लिए यहाँ आंगन में कई तस्वीरें लगाई हुई हैं।
एक कांच के बक्से में ghalib जी की कविताएँ खूबसूरती से संजोई गई हैं। ये haveli ghalib जी की किताबों और हस्तलिखित कविताओं, अबू ज़फ़र जी और उस्ताद ज़ौक़ जी जैसे उनके समकालीनों के चित्र के साथ साथ haveli में हुक्का पकड़े हुए उनकी आद आदमकद प्रतिकृति जैसे कई वस्तुएँ का घर है। कवि के जीवन की एक झलक पेश करते हुए एक दीवार पर उनकी पसंदीदा पोशाक, लंबा कुर्ता और बालों वाली लंबी टोपी के साथ साथ उनके पसंदीदा व्यंजन, खेल आदि के बारे में भी बताया गया है। उनकी बेगम की भी पोशाक की एक झलक पेश की गई है इन्हीं दीवारों में से एक पर। इस छुपी हुई ghalib की दुनिया को देखने के लिए delhi के Chandni Chowk मेट्रो स्टेशन से पैदल या रिक्शा से जाएं और फिर इस haveli का दीदार करें। यहाँ पर आने से पहले ध्यान दें कि सोमवार को haveli बंद रहती है, लेकिन अन्य दिनों में आप इसे देख सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर कोई प्रवेश शुल्क नहीं है। इसी के साथ ये व्लॉग यहाँ समाप्त होता है। धन्यवाद।